Hi everyone, only veg Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज मैं लेके आई हूँ छाछ की रेसिपी, जो गर्मी में बहुत ही अच्छा होता है, सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, पेट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आइए हम देखते हैं इसके बनाने की तरीका। तो एक ग्राइंडर जार रही हूँ, उसमें दो चम्मच हरी धनिया के पत्ता डाली हूँ, दो चम्मच पुदीने के पत्ता डाली हूँ, आधी हरी मिर्च डाली हूँ, आधा चम्मच काला नमक डाली हूँ और आधा चम्मच नमक डाली हूँ, आधा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल रही हूँ। इसके बाद में हम दही दो चम्मच डाल रही हूँ। एक कप दही ली थी मैं, उसमें से दो चम्मच डाल दी। अब मैं थोड़ा सा ढक्कन लगा के इसे पीस लेती हूँ। उसके बाद में मैं पूरा दही डाल दे रही हूँ। डाल के अब मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी और इसे पीस लूँगी। तो मैं इसे पीस लेती हूँ। उसके बाद में मैं इसमें आइस क्यूब डालूँगी। तो आइस क्यूब डाल दी हूँ और मैं इसमें थोड़ा पानी डालूँगी, करीब एक गिलास के लगभग में। तो पानी डाल दी हूँ। अब मैं इसे और एक बार पीस लेती हूँ। तो हमने इसे पीस लिए हैं और मेरा छाछ अब बनके तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं दो कांच की गिलास ली हूँ और इसमें मैं अपना छाछ को सर्व कर लेती हूँ। तो हम छा, छाछ को सर्व कर ली हूँ। अब इसमें मैं पुदीना डाल रही हूँ ऊपर से और थोड़ा सा जीरा का पाउडर। आपको अगर पसंद है तो डालिए, न तो इसको छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा छाछ बन के तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।